ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रू सादर जैसी कृष्ण हमारे यूटूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारिधर मिंद्र शास्त्री आज ह पफला एकारशी का महा परवर हेगा जो भक्त जन मातायं बहने एकारशी का व्रत करते हैं उनको इसी दिन एकारशी का व्रत रखना चाहिए यह आप एकारशी व्रत कथा स्रवन करना चाहते हैं यह एकारशी से संबनित अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो हमार पश्चिक रासी में चंदरमा बिराजित रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो पश्चिम दिसा में होंगे इसलिए पश्चिम दिसा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारण वस पश्चिम दिसा की यात्रा करना बहुत जड़ा विश्यक हो तो तो पान खा करके यात्रा का आरंब कर सकते हैं राहुकाल जो कि शाम को साड़े चार बजे से लेके छे बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवा मांगली कारिक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए हालाकि राहुकाल का निर्णे आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अत्वा केलेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई चेत्रों में माना जाता है और कई चेत्रों में नहीं भी माना जाता है धैनिक ग्रह गोचर के दी हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरिदेव जो की धनुराशी में वहीं चंद्रमा व्रश् इस दैनिक गोचर के अनुसार मेश मितुन सिंग तुला धनु एवं मीन ये छे राशियां सबसे दीक भागिशा लेने वाली है करिक्षित्र में इनको नती और प्रगती के उत्तम अउसर प्राप्त हो सकते हैं धनलाप के सांसात नया काम नई जुम्मेदारी नया मुकाम भी इनको मिल सकता है नगे अगर हम बात करें तो रही भार का दिन है और रही यार के दिन सबसे पहला शुक्य रहेगा विश्पात नो बजे से लेकर के दो पाहर 12 बजे लाब और अम्रत का चोग्रिया रहेगा दोपार में एक बच के तीस मिनट से लेके तीन बजे तर शुब का चोग्रिया रहेगा इस दोरान यदि आप कोई भी शुब काम करेंगे मांगलिक कारी करेंगे नया काम करेंगे तो आपको अधिक से अधिक फाइडे का संयोग बन सक अब हम आपको मेश से लेकर के मीन सभी भारा राशी वालों का दैनिक राशी फल बताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्दक वीडियो को अंत तक देखिएगा और देखने के बाद अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी कर दीजिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश रासी की आप सब की मदद करेंगे भावख हो सकते हैं आनंद मनोरंजन के कुछ आउसर भी आपको प्राप्त होंगे अपना व्यभार लचिला रखे अपना पसंदिदा काम निप्टाने की आप योजना बना सकते हैं दूसरों की दारने में किसी की मदद करेंगे काम धंडे नोकरी और परिवार के लिहाज से दिन थोड़ा ठीक रहेगा काम में मन लगेगा उत्सहावी आपका बढ़ेगा उपाई के रूप में भोजन के बाद सुफ या फिर इलाईची खाना आपके लिए शुपलताई साबित होगा आ अचानक सब कुछ अच्छा हो जाएगा जीवन साथी के साथ आपकी खूब निभेगी और पारिवारी जीवन सुखद रहेगा तन मन और माहुल में कुछ दिनों से चली आरे सुस्ती भी समाप्त होगी ओफिस करिक्षेटर में कोई इस्थिती आपकी रूटीन लाइप को बदल सकती है सामाजिक तोर पर आप काफी सक्री रहेंगे लोगों से मुलाकात और प्रसनता होगी आपकी मदद या प्रेड़ना से कुछ लोगों को सफलता मिलेगी जो काम आपको दिया गया है आप उस पर बारी की से ध्यान देंगे आर्थिक मामलों के लिए दिन अब हम बात करते हैं मितुन राशी की कन्फ्यूजन और गलत फेमी की स्तिती से आप बाहर निकल सकते हैं कुछ नया करने का उसर मिलेगा सफल होने के कई तरीके आपके दिमाग में आ जा सकते हैं आपके चिंतन की दिशा सकारत्मक रहेगी आज आप पुरी तरह व्याभार यदि चल रहा है तो वो समाप्त हो जाएगा आज आप संतुष्टी महसूस करेंगे डामपत्य जीवन आपका सुखद रहेगा आपका व्याभार पार्टनर को परिशान या दुखी कर सकता है व्यापारिक जवाबदारी और प्रतीस परदा में जल्द बाजी से नुकसान ह हो सकता है उपाई के रूप में यदि आप कोई भी लाल रंग का फल देवी जी के मंदिर में चड़ाएंगे तो आप का देंट शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक जोकी नौ होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की आप अपने मन की बाते किसी को पता नह अंतरन रखे इससे आपको ही फाइदा होगा जो भी बोले सोच समझ करके बोले अपनी इच्छा से आप किसी की मदद कर सकते हैं आपकी योजनाएं पूरी होगी और उससे आपको फाइदा भी होगा आज आप किसी बात पर नर्वस हो सकते हैं आपके मन में खुद को लेकर के फालतु का डर या संसय उत्पन हो सकता है चुट-पुट समस्याइं जरूर है लेकिन आप उसका समाधान भी निकाल लेंगे उपाई के रूप में यदि आप मा दुरगा के मंदिर में कोई भी पुश्प चड़ाएंगे लाल फूल या पीला फूल चड़ाएंगे तो आप का डिन शुप फलदाई साबित होगा और आपका भागिशालियन की जोकी एक होगा अब हम बात करते हैं सिंगरासी की जो भी काम सामने आये उसे निप्ताते चले आये दूसरों से बैधड़क मदद मांग ले आप अपनी ख्रमता दिखाने का मोका न चुके अपनी रचनात मक्त योगिताओं के कारण आप सभी से अलग रहेंगे कोई दोस्त आपको परेशानी के वक्त मदद कर सकता है परिवार प्रेमी और संतान को लेकर आपको जादा ही भावख हो सकते हैं प्रेमी या जीवन साथी को समय देंगे धर इसे खुद पर कंट्रोल करेंगे सफलता आपको मिलेगी अचानक कोई रुकावट या परेशानी आ सकती है और मानसिक तनाव का सामना भी आपको करना पड़ेगा कुछ कारियों में आपको परिवर्तन करना पड़ेगा और उपाई के रूप में एक धूप बत्ती यदि अपने घर के मंदिर में जलाएंगे तो अब हम बात करते हैं कन्या राशी की दूसरों के साथ तालमेल बना कर आप चलेंगे जिससे नोकरी में आपको फायड़ा होगा आप थोड़ा स्वतंत्र और खुद को तैनाव मुक्त महसूस करेंगे आफिस का कोई विवाद निप्टाने की कोशिश आप कर सकते हैं परिवार के कुछ मामले सुलजाना आपके लिए बहुत जरूरी हो जाएगा कोई भी फैसला करने के पहले परिवार के सदस्यों के साथ सलह मश्वरा अवस्य करें आपके विचारों में मजबुती आएगी अपने मन की हर बात कहने के प्रति आप उच्शुक रहेंगे आज हम बात करते हैं तुला राशी की आज आप किसी अच्छी खबर की जर्वत महसुस करेंगे इस सिलसले में एक आपको जो है संदेश प्राप्त भी होगा और आपका सम्मान बढ़ेगा और कोई ऐसी जुम्मेदारी आपको दी जा सकती है जिसे सिर्फ आप ही कर सकते हैं किसी विवाद को सुलजाने में आपकी दक्षर्टा का प्रयोग किया जाएगा आपको कई लोगों और कई तरह के मामलों का सामना करना पड़ेगा खुद पर नियंतरन रखेंगे तो आगे आप पढ़ जाएंगे पैसो का कोई मामला यदी चल रहा है तो वह सुलज जाएगा ज किसी काम की जित करेंगे तो काम बिगड़ सकता है इच्छा न होते हुए भी थोड़ा बहुत आपको खर्च करना पड़ेगा लोगों की सला या बातों के कारण आपका कंफूजन बढ़ सकता है ओफिस में आप अपने किसी बड़े आदमी से उलजने का पूरा मन भी बना स सकते हैं और साथ के लोगों से बात करनी का तरीका आपको ठीक रखना चाहिए उपाई के रूप में भगवान विष्णुजी के मंदिर में यदि आप पीला फूल चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशालियन के जो की चार होगा अब हम बात करते हैं वरश्चिक रासी की आपका स्वभाव हस्मुक रहेगा और आप कई समस्याओं को समाधान हसी मजाक में ही निप्टा लेगे पार्टनर को समय दे औफिस में काम करते समय आपका ध्यान पार्टनर पर बना रहेगा पैसो की स्थिती पर आपको गंभीरता से विचार करना होगा आज आपने जो सोच रखा है वो हो जाएगा मानशिक शांती रहेगी मेहनत कम है परिनाम आपका दिल खुश कर देगा व्यापार अच्छा चलेगा जीवन सांती की सेहत पर आपको ध्यान देना चाहिए उपाई के रूप में यदि आप भोजन के बाद ग की साबित होंगे कुछ ऐसे लोगों से आपकी बादचीत होगी जो आपके लिए महत्त पूर्ण रहेंगे बादचीत करने का कोई नया तरीका आप निकाल लेंगे और आर्थिक लाप का रास्ता भी आपका बन जाएगा जो चल रहा है उसे चलने दे आपका कोई बड़ा फ फलदाई साबित होगा और आपका भागिशालियंक जो की साथ होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की जो लोग आपका विरोध करनी की कोशिश करेंगे वो आपके सामने थोड़े कमजोर हो जाएंगे इससे आपको अपनी बात पर टिके रहने का आउसर मिल पाएगा अब अब बहुत से काम निप्टाना चाहेंगे मानसिक सुस्ती भी आपकी समाप्त होगी आपको कोई ऐसा काम या नोकरी मिल सकती है जो मानसिक तोर पर आपको व्यस्त रखेगी दिन आपके लिए अच्छा है परिवार या प्रेमी जनों के साथ कोई अन्बन हो सकती है और उसक समाधान भी आपको प्राप्त हो जाएगा और उससे अच्छा मोका मिलेगा पैसो के मामलों में आपको कोई कारगर सलहा भी मिल सकती है और कोई दस्तावेज यदि आपके उल्जेवे तो वो भी सुलच जाएंगे सोच समझ कर किये गए कामों से आपको भरपूर फाइडा ह उपाई के रूप में गाय को यदि आप रूटी खिलाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशालियंक जो कितीन होगा अब हम बात करते हैं कुंपराशी की कोई राज की बात आपको पता चल सकती है और आपके मन में अचानक कोई ऐसे विचार उत्पन होंगे जो आपको फाइडा देंगे आपकी मुलाकात होगी उपाई के रूप में एक नारियल यदि आप भगवान हनुवान जी के मंदिर में चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशालियंक जो की पाँच होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की कोई खास बात आपको पता चल जाएगी व्यावसा या नोकरी के कुछ कामों में आप भागिशाली साबित होगे कुछ दोस्तों और परिच्चोतों से आप चर्चा करेंगे आगे चल करके आपको ही फायदा होगा कुछ महत्वपूर्ण लोगों से आपकी महत्वपूर्ण चर्चा होगी मुलाकात होगी उनसे आपको फायदा होगा कोई काम आपने पिछले दिनों सुरू किया है उसके भी अच्छे परिनाम आपको देखने को मिलेंगे उपाई के रूप में तामबे के लोटे से भगवान शंकर जी को जल चड़ाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा और आपका भाग गिशाली अंक जोकी 9 होगा तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाई तथा भाग गिशाली अंका हमने आपको बताए है हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा थार उनको का भागए है करताँ हमारे और बताग sung झाली अंक मुचक हमारे भागों के वीडियों क juist शेपशक अनक का वीडियों को शेन था वीडियों कर भागों का भागों को शेगैं दे नहले अर रह रहेगा दूंजे पना को शेयर को पना सитесь Centralह झाँ़ा यादाए भ़ा